धन की देवी माँ लक्ष्मी का दिन है और गणेश जी महाराज की चतुर्थी तिथि भी है। कई भक्तजन आज व्रत करेंगे, कई भक्तजनों ने कल व्रत कर लिया है। गणेश जी महाराज माता लक्ष्मी के दत्तक पुत्र के रूप में जाने जाते हैं, रिद्धि सिद्धि के दाता हैं। और अगर आज गणेश जी महाराज के निमित्त दीपदान और साथ ही माता लक्ष्मी का दीपदान किया जाए ना, तो परिवार में पैसा गलत जगह, रोग, दुर्घटना इत्यादि में खर्च नहीं होता और परिवार में निरंतर खुशियां बने रहती हैं। गुरुजी Pradeep Mishra ji द्वारा बताए गए इन सर्वश्रेष्ठ उपायों को आप सभी तक साझा करना चाहूँगी, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। आप सभी शिव भक्तों को मेरा Shree Shivay नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सभी? कमेंट्स में यह बताने के लिए आप भी प्रभु का स्मरण जरूर से कीजिएगा। बढ़ते हैं उपाय की तरफ। जैसा कि आज आप सभी को सबसे पहला सबसे सरल विशेष उपाय कमल गट्टा। अगर आप शिव पर जल चढ़ाते हैं ना, तो आपको कोशिश करनी है कमल गट्टे का पानी, अर्थात जल के लोटे में कमल गट्टा डालना है, थोड़ा लाल चंदन डालना है, घर के ही, अम, शिवलिंग में या महादेव के मंदिर में जल चढ़ाना है। महादेव पर चार पहर जलाभिषेक किया जाता है, तो वही प्रयोग आप करें। देर रात्रि तक वही कमल गट्टे का दीपक आप सभी को अपने घर के चार उपाय हैं, एक उपाय चुन लेंगे ना तो निश्चित ही परिवार में परिवर्तन आएगा, कर्ज कटेगा, संकट कटेगा, दुर्व्यसन दूर होगा, परिवार में स्थिर लक्ष्मी का वास होगा। आप सभी को क्या करना है, दो दीपक बना लेने हैं, ठीक है। दीपक आटे के भी बना सकते हैं, माटी का दीपक हो तो साफ सुथरा हो, इस बात का आप सभी ध्यान रखिएगा। साथ के साथ प्रभु को प्रणाम करें, अपनी मनोकामना कहें, माता लक्ष्मी का स्मरण करें, अष्टलक्ष्मी का ध्यान करें। तत्पश्चात दो दीपक बनाएं, दोनों दीपकों में लंबी बत्ती ही लगेगी और दोनों दीपकों में आपको कमल गट्टा, अगर दो दीपकों में कमल गट्टा उपलब्ध नहीं है तो घर के दरवाजे पर जो दीपक लगेगा ना, सिर्फ उसमें कमल गट्टा डालना है। और दूसरा जो घर की रसोई है ना, उसमें सामान्य सरल तरीके से आपको लंबी बत्ती का प्रयोग करना है। पहला जो दीपक होगा घर के दरवाजे पर लगने वाला, वह माता लक्ष्मी के नाम का होगा। दूसरा जो लंबी बत्ती का दीपक लगेगा वह आज माता अन्नपूर्णा के नाम का रसोई में घर में लगेगा। देवी लक्ष्मी के रूप में अन्नपूर्णा माता जानी जाती हैं और रसोई घर में शुक्रवार के दिन जो घी का लंबी बत्ती का दीपक माँ अन्नपूर्णा को प्रणाम करते हुए लगा लेता है तो महादेव की छत्र छाया भी उसके रसोई घर में स्वयं ही हो जाती है। कहा जाता है जैसा खाए अन्न हो वैसा हो जाए मन। तो आप सभी को अपने घर में धन, बरकत और भोजन इत्यादि में तृप्ति के लिए और उस भोजन का आपको शरीर पर इतना सुंदर प्रभाव हो कि मन और तन प्रभु भक्ति की ओर अग्रसर रहे और जीवन सुदृढ़ हो, यह ऐसा आप चाहते हैं तो अपनी घर की रसोई में देर सरे बेर आप शुक्रवार के दिन देर रात्रि तक लंबी बत्ती का दीपक जो कि पूर्व दिशा या उत्तर दिशा की ओर जिसका मुख होना चाहिए, आपको लगा देना चाहिए। अगर ऐसी स्थिति है कि आटे का दीपक आप बना रहे हैं तो ध्यान रहे उसमें नमक का प्रयोग ना करें। सुबह दीपक ठंडा हो जाए तो चिड़िया, कबूतर या जो है गौ माता को इसे खिला दीजिएगा। पहला यह दीपक हमने पूर्ण रूप से बात कर ली अन्नपूर्णा माता के नाम के। दूसरा आप सभी जो रसोई घर में लगाने के बाद अपने घर के दरवाजे पर लगाएंगे वह साक्षात माँ लक्ष्मी के नाम का होगा। और उसमें आपको गुरुजी सबसे प्रथम विशेष बात बताते हैं कमल गट्टा, जो कि कमल पुष्प उपलब्ध न हो पाने की स्थिति में आपको जो है कमल गट्टा, जो कि कमल का बीज माना जाता है और माता लक्ष्मी को आकर्षित करता है, उन्हें परम सुख देता है, वही आपको काम में लेना है। कमल गट्टा किसी भी पूजा पाठ की दुकान में आपको एक दो रुपए का बड़े आसानी से प्राप्त हो जाएगा। तो वही एक कमल गट्टा लेना है, दीपक के अंदर आपको डालना है। महाता माता लक्ष्मी के ओम महालक्ष्मी नमो नमः कह सकते हैं। ऐसा आपसे नहीं बोला जाता तो माता लक्ष्मी का स्मरण कर कर जय माँ लक्ष्मी जय माँ लक्ष्मी कहते हुए घर के दरवाजे पर लगा दीजिएगा। इस दीपक का मुख भी पूर्व या उत्तर दिशा की ओर ही होगा, इस बात का आप सभी ध्यान रखें। लंबी बत्ती का ही प्रयोग करना है और शाम के समय प्रदोष काल में लगाते हैं तो श्रेष्ठ है, नहीं तो देर रात्रि तक भी लगा सकते हैं। आपके प्रश्न आते हैं, दीदी कमल गट्टा क्या दोबारा प्रयोग में ले सकते हैं? बिल्कुल जी, कमल गट्टा बार बार प्रयोग में लिया जा सकता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। उसे जो है बार बार कहीं प्रवाहित करने जाना संभव नहीं है और नहीं वह जो है किसी भी स्वरूप में कहीं भी इधर उधर फेंका जा सकता है। ऐसी स्थिति में कमल गट्टा दोबारा काम में लिया जा सकता है, कोई परेशानी की बात नहीं है। तो हमने बात कर ली प्रथम उपाय की, बढ़ते हैं दूसरे सरल उपाय की तरफ। आज आपको अपने घर की रसो वहाँ किचन में, ये अरे माफ़ करें, आपको अपने घर की मंदिर में यह प्रयोग करना है, तो ध्यान से सुनिए। गुरुजी की कथा में यह बताया गया सबसे श्रेष्ठ उपाय है। गुरुजी कहते हैं आपके घर पर लड्डू गोपाल विराजमान है या श्रीहरि विष्णु की प्रतिमा फोटो विराजमान है, तो वहाँ पर शुक्रवार के दिन धन की देवी माँ लक्ष्मी के निमित्त यह उपाय किया जाता है। घर पर आपके दूध तो हो गई, तो उस दूध में आपको मिला लेना है थोड़ा सा पानी, मिला लिया, थोड़ा सा उसमें डाल देना है दुर्वा। आज दुर्वा का बहुत महत्व है। दुर्वा मिला लिया, थोड़ा सा चावल अगर आप बना सकते हैं तो ठीक है, नहीं तो आपके पास जैसे भी चावल हो उन्हें जो है माता लक्ष्मी को भोग स्वरूप समर्पित करें, या इसके अलावा अन्य चीज़ें जैसे शहद इत्यादि भी इससे पहले गुरुजी ने बताया था कथा में, उसका भोग माता रानी को लगाएं। तत्पश्चात आप सभी लड्डू गोपाल स्वरूप है, माता लक्ष्मी स्वरूप को विराजमान कर कर विधि विधान से जो भी आपके पूजन की प्रक्रिया है वह कर लीजिए दीपक इत्यादि लगाने के बाद। उसके बाद आपने जो कच्चा दूध और जल मिला रखा है, उसमें दुर्वा अर्थात दुब घास रख रखी है। आपको माता लक्ष्मी के 108 नाम मंत्र, बड़े सरलता से नाम मंत्र बोलना कोई कठिन नहीं है। गूगल पर आप इन्हें निकाल सकते हैं, आप यूट्यूब में सुन सकते हैं। 108 नाम मंत्रों को, नाम को बोलते हुए श्री हरि विष्णु के चरणों में आपको उस दुर्वा से छींटा देना है, ठीक है। छींटे दे दिया, जैसे दुर्वा हाथ में ली और जो दूध और पानी का मिश्रण है उससे छींटे दिया, एक बार नाम बोला, दोबारा छींटा दिया, नाम बोला। इस तरह से आप सभी को पूरी प्रक्रिया अपनानी है। उसके बाद जो है श्री हरि विष्णु माता लक्ष्मी के आगे आपको अपनी झोली पसारनी है कि प्रभु मेरा कर्ज माफ हो, धन की कमी दूर हो, व्यापार में गति हो और मेरे परिवार में समृद्धि बनी रहे, सब सुख मुझे मिल जाए, ऐसी प्रार्थना करते हुए देर रात्रि तक अपने घर के मंदिर में ही करना है, कहीं नहीं जाना है। इस उपाय से सर्वश्रेष्ठ परिणाम प्राप्त होते हैं और जीवन के सब सुख मिल ही जाते हैं। तो करके देखिएगा, देर रात्रि तक परम सुख की प्राप्ति आपको होनी ही है। तो मैंने बात की दो उपाय की, बढ़ते हैं तीसरे उपाय की तरफ। आज आप सभी को आवश्यक रूप से चतुर्थी तिथि व्याप्त है देर रात्रि तक और शुक्रवार का दिन है। आपको विशेष तौर पर गणेश जी महाराज को संभव हो तो दुर्वा समर्पित करनी है, संभव हो तो गणेश जी को आप आवश्यक रूप से यज्ञोपवीत अर्थात जनेऊ समर्पित कर कर सकते हैं, मोदक का भोग लगा सकते हैं। परम सुख की इससे प्राप्ति होती है, ऐसा शास्त्र वर्णन करता है। तो आप सभी को इन कार्यों को करना है। आप सभी आवश्यक रूप से गोल बत्ती का या लंबी बत्ती का घी का दीपक तुलसी माता के समक्ष लगाएं। श्री हरि विष्णु की प्रिया है और माँ लक्ष्मी के सुंदर स्वरूप में कही गई है। तो यहाँ दीपक लगाने के बाद आप सभी आवश्यक रूप से प्रभु की आराधना करें। कनक धारा स्रोत का पाठ करते हैं तो भी बहुत लाभ होता है। पीपल वृक्ष में माँ लक्ष्मी का वास माना जाता है और गुरुजी ने बताया ही है कि हम सभी को शुक्रवार के दिन बेलपत्र वृक्ष की जड़ में जल चढ़ाना है और दीपक जरूर से लगाना है ताकि धन की समस्या सदा सर्वदा के लिए खत्म हो जाए और खुशियां परिवार में बनी रहे। इन कार्यों को करने से आप सब कुछ प्राप्त कर सकते हैं। शास्त्रों में कहा जाता है लग्जरी चीज़ों के लिए अर्थात शुक्र ग्रह माना जाता है। आज लाल रंग के कपड़े पहने, घर पर पोछा लगाएं, नमक इत्यादि का श्रेष्ठतम फलों की प्राप्ति होगी। शुक्रवार के दिन बहुत सुंदर सुसज्जित अवस्था में परफ्यूम वगैरह का यूज़ करें, घर की सफाई करें, निश्चित ही माँ लक्ष्मी घर परिवार में प्रवेश करेंगी और आपके जीवन में खुशियों का आगमन होगा। इतनी ही अभी के लिए जानकारी थी। इससे पहले वीडियो दो बार अपलोड कर दी गई है जो कि शुक्रवार और चतुर्थी व्रत से संबंधित है। अभी के लिए इतना ही।